हेलो स्टूडेंट, आज हम लोग विज्ञान कक्षा दस बहुविकल्पीय प्रश्न, लघु उत्तरीय प्रश्न, दीर्घ उत्तरीय प्रश्न के बारे में अध्ययन करेंगे, जो बोर्ड परीक्षा के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होगा। आप लोग इस वीडियो को देख करके बोर्ड परीक्षा के में आने वाले प्रश्नों को अधिकांश हल कर सकते हैं। इसे आप लोग अवश्य देखिए। वीडियो लंबी होगी क्योंकि इसमें सभी प्रकार के प्रश्नों के कुछ उत्तर रहेंगे, कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न दिए जाएँगे, जिसे आप लोगों को जो है कि तैयारी करना होगा, जो परीक्षा में आने की पूरी संभावना रहेगी। तो आइए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम शुरू करते हैं बहुविकल्पीय प्रश्न। इसमें जो है कि करीब करीब जो है कि साठ से ऊपर प्रश्न होंगे जो आपके परीक्षा में काफ़ी महत्वपूर्ण भूमिका निभाएँगे। तो आइए शुरू करते हैं। प्रश्न संख्या एक कह रहा है, निम्न में से, निम्न में से कौन सी एक पराबैंगनी किरणों को पृथ्वी पर आने से, पृथ्वी पर आने से रोकती है? ये प्रश्न दिया गया है। ये प्रश्न काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ए क्लोरीन परत, बी ओजोन परत, सी ऑक्सीजन परत, डी हाइड्रोजन परत। ये पृथ्वी पर जो अल्ट्रावायलेट किरणें आती है उसको जो है कि रोकने का काम कौन करता है? ओजोन परत करता है। विकल्प बी सही है, विकल्प बी सही है। अगला प्रश्न है, निम्न दिए गए माध्यमों में प्रकाश की चाल न्यूनतम होगी। प्रकाश की चाल न्यूनतम कब होगी? जब उसका अपवर्तनांक अधिक होगा तो प्रकाश की चाल न्यूनतम होगी। तो निम्न में दिए गए माध्यमों में प्रकाश की चाल न्यूनतम होगी। ए हीरा, बी जल, सी कांच और डी किरोसिन। यानी जिसका अपवर्तनांक अधिक होगा वो जो है कि क्या हो जाएगा, उसकी चाल न्यूनतम होगी। तो प्रकाश की चाल बराबर क्या होता है? सूत्र होता है प्रकाश की, की चाल बराबर निर्वात में प्रकाश की चाल, निर्वात में प्रकाश की चाल बटे अपवर्तनांक, अपवर्तनांक। तो जिसका जितना अपवर्तनांक अधिक होगा तो प्रकाश की चाल क्या होगी, उतना ही कम होगा। तो हीरा का अपवर्तनांक इन दिए गए विकल्पों में सबसे अधिक होता है, तो इसलिए इस प्रश्न का उत्तर विकल्प ए हीरा सही है। अगला प्रश्न है, प्रिज्म से श्वेत प्रकाश की किरण के गुजरने पर सबसे अधिक विचलन होता है। सबसे अधिक विचलन पूछ रहा है। ए लाल रंग में, बी पीले रंग में, सी हरे रंग में, डी बैंगनी रंग में। ये चार विकल्प दिया गया है। श्वेत प्रकाश जब प्रकाश की प्रिज्म से गुजरती है तो विचलन मतलब विचलन किस करण का किरण का होगा? तो बैंगनी किरण का सबसे ज़्यादा फैलाव भी बैंगनी किरण का होगा। अगर सबसे इसी में कम पूछता तो इस प्रश्न का हो जाता कि सबसे कम विचलन किसका होगा, तो लाल रंग का हो जाता। तो इस प्रश्न में दोनों प्रश्न पूछा जा सकते हैं। तो आप लोग जो है कि जिस तरह का प्रश्न पूछेगा, अधिकतम विचलन पूछेगा तो बैंगनी रंग का, और न्यूनतम विचलन पूछेगा तो लाल रंग का होगा। अगला प्रश्न है, विद्युत जनित में रूपांतरण होता है। विद्युत जनित किसका रूपांतरण करता है? ए विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में, बी यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में, सी यांत्रिक ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में, डी रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में। तो जनरेटर क्या करता है? जनरेटर जो है कि जो विद्युत जनित जिसको जनरेटर हम कहते हैं, तो उसमें क्या होता है कि पहले यांत्रिक ऊर्जा का विद्युत ऊर्जा में रूपांतरण होता है, क्योंकि पहले जो है कि हम जनरेटर में के इंजन में हैंडल से जो है कि अपना जो है कि शक्ति का प्रयोग करेंगे, यानी यांत्रिक ऊर्जा लगाएंगे, जिसके कारण से जनरेटर स्टार्ट होगा। स्टार्ट होने के बाद से वो जो है कि उस यांत्रिक ऊर्जा खर्च होने के बाद वो विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित हो जाता है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर विकल्प बी सही है, विकल्प बी सही है। अगला प्रश्न है, 20 सेंटीमीटर फोकस दूरी वाले उत्तल दर्पण के सामने 20 सेंटीमीटर की दूरी पर स्थित वस्तु का प्रतिबिंब बनता है। ये जो है कि आपका एक न्यूमेरिकल सवाल है। तो सवाल को हम क्या दिया है लिख ले रहे हैं, एफ बराबर 20 सेंटीमीटर और यू बराबर दिया है माइनस ये 20 सेंटीमीटर उत्तल लेंस में हो जाएगा यू का, और भी पूछ रहा है, भी बराबर ज्ञात करना है। तो हम जानते हैं कि क्या होता है, वन अपान एफ बराबर one upon V plus one upon U. मान रख दीजिए, क्या हो जाएगा, वन अपान एफ के जगह पर क्या रख देंगे, वन अपान ट्वेंटी बराबर one upon V plus कोष्ट में वन अपान माइनस ट्वेंटी। अब ये कर देंगे तो one upon V is equal to क्या आ जाएगा, एक बटे बीस और ये प्लस माइनस मिलकर माइनस हो जाएगा और इस साइड जाएगा तो प्लस हो जाएगा तो एक बटे बीस, तो ये क्या आ जाएगा, एक बटे भी बराबर एक बटे बीस धन एक बटे बीस, बीस लघुत्तम हो जाएगा तो क्या हो जाएगा, एक प्लस एक बराबर दो बटे बीस, तो भी बराबर क्या हो जाएगा, बीस बटे दो बराबर दस सेंटीमीटर। तो इस प्रश्न में हम विकल्प देखते हैं क्या क्या दिया है। तो विकल्प हम देख रहे हैं कि पहला दिया है ए दस सेंटीमीटर दूरी पर दर्पण के पीछे, दूसरा दिया है बी जीरो सेंटीमीटर दूरी पर दर्पण के सामने, और सी अनंत पर, और डी उपरोक्त में से कोई नहीं। तो भी का मान यहाँ से हमने दस सेंटीमीटर निकाला, तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा विकल्प ए दस सेंटीमीटर दूरी पर दर्पण के पीछे। इस प्रश्न का उत्तर दस सेंटीमीटर दूरी पर दर्पण के पीछे। अगला प्रश्न कह रहा है कि 220 वोल्ट 100 वाट के विद्युत बल्ब के तंतु का प्रतिरोध होगा। ये एक सवाल जो है कि दिया गया है। एक बल्ब है जिसके बाद जो है कि 220 वोल्ट लिखा है और उसकी पावर कितना दिया है, 100 वाट के विद्युत बल्ब के तंतु का प्रतिरोध ज्ञात करना है। तो इसमें क्या दिया है, तो हम डिनोट करते हैं V बराबर 220 दिया है और P बराबर दिया है 100 वाट दिया है, R बराबर पूछ रहा है। तो इसका जो है कि फार्मूला हम लोग वाट वाला लगाएंगे, जो होता है P बराबर, P बराबर क्या होता है, V square बटे R, P बराबर V square बटे आर। अब आर पूछ रहा है तो क्या हो जाएगा, आर बराबर क्या हो जाएगा, V square बटे P, V square बटे P। V का मान दिया है 220, तो 220 गुणे 220 बटे कितना है, पावर 100 है। ये दो जीरो से दो जीरो कट गया, बराबर चार सौ चौरासी। और आर है तो आर का मान ओम में होता है, तो इसमें देखेंगे चार सौ चौरासी ओम अगर दिया है तो सही होगा। तो पहला दिया है दो दशमलव दो ओम, बी चार सौ चौरासी ओम, सी बाईस सौ ओम, डी अड़तालीस दशमलव चार ओम। तो चार सौ चौरासी ओम हमारा उत्तर आएगा, तो विकल्प बी सही है। अगला प्रश्न कह रहा है प्रोपेनाल, प्रोपेनाल है, प्रोपेनॉल है, कह रहा है C two H five O H, B C three H seven O H और C C three H five O H और D C three H six O H. तो ये प्रोपेनॉल क्या है? तो ये विकल्प बी सही है, C three H seven O H. ये प्रोपेनॉल का जो है कि ये जो है कि सूत्र है प्रोपेनॉल, इसको कहते हैं C three H seven O H, ये प्रोपेनॉल है। अगला प्रश्न है, अधातु है। अधातु है, विकल्प ए कह रहा है कि यानी पोटेशियम, बी फ्लोरीन और C C aluminium, D N A. तो इस प्रश्न में अधातु कौन सा है? तो अधातु जो है कि एफ है, विकल्प बी एफ है। अगला कह रहा है ठंडे ठंडे जल से हाइड्रोजन गैस बनाती है। कौन इसमें से जो विकल्प दिया गया है इसमें से ठंडे जल से ठंडे जल से हाइड्रोजन गैस बनाती है? ए लोहा, B copper, C sodium, D carbon. इस प्रश्न का सही उत्तर सोडियम क्या करता है? ठंडे जल से क्या कर लेगा? हाइड्रोजन गैस बना देगा सोडियम। अगला है, मनुष्य में वृक्क किडनी एक तंत्र का भाग है, एक तंत्र का भाग है जो संबंधित है, जो संबंधित है किससे? ए पोषण से, बी श्वसन से, सी उत्सर्जन से, डी परिवहन से। तो किडनी क्या करता है? हमारे शरीर में जो हम मूत्र का त्याग करते हैं उसको जो है कि छान करके मूत्र मार्ग से हमें बाहर निकालता है। तो यानी ये किडनी क्या करता है? उत्सर्जन का काम करता है। विकल्प सी उत्सर्जन। स्वपोषी पोषण के लिए आवश्यक है, स्वपोषी पोषण के लिए आवश्यक है। स्वपोषी और परपोषी दो प्रकार के जो है कि पौधे होते हैं जो स्वयं अपना भोजन बनाते हैं उसे स्वपोषी कहते हैं। परपोषी जो दूसरे पौधे से अपना भोजन ग्रहण करता है उसे परपोषी कहते हैं। तो ये स्वपोषी के लिए क्या क्या आवश्यक है जो स्वयं अपना भोजन बना सके? तो उसके लिए ए विकल्प दिया है कार्बन डाइऑक्साइड, बी क्लोरी क्लोरोफिल, सी सूर्य का प्रकाश, डी उपयुक्त सभी। डी कह रहा है उपयुक्त सभी। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा कि कार्बन डाइऑक्साइड भी चाहिए स्वपोषी के लिए भोजन बनाने के लिए, क्लोरोफिल यानी हरे पत्तियां भी आवश्यक है और सूर्य का प्रकाश भी जरूरी है, यानी विकल्प डी सही है, उपर्युक्त सभी की आवश्यकता पड़ेगी। अगला है।
अलैंगिक जनन मुकुलन द्वारा होता है। अलैंगिक जनन मुकुलन द्वारा होता है। A amoeba, B yeast, C Plasmodium और डी लिस्मानिया। डी लिस्मानिया। तो अलैंगिक जनन मुकुलन द्वारा होता है, वो किसमें होता है? ईस्ट में होता है। ईस्ट में होता है। ये अमुकुलन जो है कि अलैंगिक जनन मुकुलन ईस्ट में होता है। पराग कोश में होते हैं। पराग कोश में क्या होते हैं? ए दिया है बाह्य दल, बी अंडाशय, सी अंडप, डी पराग कण। तो पराग कोश है तो इसी से संबंधित शब्द का प्रयोग करेंगे, न बाह्य दल का हम मारेंगे आंसर, न अंडाशय मारेंगे, न अंडप माने मारेंगे। इसमें पराग कोश में क्या होगा? पराग कण होगा। विकल्प डी सही है, पराग कण। वक्रता त्रिज्या का मात्रक होता है। वक्रता त्रिज्या का मात्रक होता है A metre, B centimetre, C millimetre, D ये सभी। तो वक्रता त्रिज्या का मात्रक क्या होगा? ये सभी के सभी होगा। जिस भी हम जो है कि इकाई में मात्रक को लेंगे वो सभी के सभी मात्रक जो दिया गया विकल्प में सभी के सभी मात्रक वक्रता त्रिज्या के मात्रक होंगे। विकल्प डी ये सभी। अगला प्रश्न कह रहा है कि प्रतिरोध आर के किसी तार के टुकड़े को चार बराबर भागों में बांटा जाता है तो इन टुकड़ों को फिर समांतर क्रम में संयोजित कर देते हैं। यदि तुल्य प्रतिरोध आर डैश है तो आर डैश बटे आर का अनुपात होगा। तो इस सवाल में ये कह रहा है कि एक जो है कि प्रतिरोध आर है उसको चार बराबर, जैसे ये मान लीजिए कि ये पेंसिल को हम प्रतिरोध के रूप में दिखा रहे हैं, तो इसको कह रहा है कि चार बराबर टुकड़ों में बांट दिया गया है और बांट देने के बाद इन टुकड़ों को किस क्रम में जोड़ दिया गया है? समांतर क्रम में जोड़ दिया गया है। और यह तुल्य प्रतिरोध आर डैश बटे आर होगा तो इसका हम क्या निकालेंगे? जितने भागों में बांटा गया है, अगर आर डैश अपान आर पूछेगा तो इसका तुल्य प्रतिरोध क्या हो जाएगा? जितने टुकड़ों में काटा गया है उन टुकड़ों को एक बटे चार का जितने भाग का गया है उसका वर्ग कर देंगे तो ये क्या आ जाएगा? आर डैश बटे आर बराबर एक बटे सोलह। अगर यही जो है कि तुल्य प्रतिरोध आर बटे आर डैश पूछता आर बटे आर डैश, तो ये क्या हो जाता, चार टुकड़े में बटा है तो चार का हम वर्ग कर देते तो ये सोलह हो जाता। तो चूंकि यहाँ पर आर डैश बटे आर पूछा है तो इस प्रश्न का विकल्प हम देखते हैं। ए दिया है एक बटे चार, बी चार, सी सोलह और डी एक बटे सोलह। तो चूंकि आर डैश बटे आर का जो है कि तुल्य प्रतिरोध पूछा है तो इसका क्या है, जितने टुकड़े में बांटेगा उतने का एक बटे करके उसका वर्ग कर देंगे तो इसका उत्तर निकल जाएगा। तो इस प्रश्न में चार टुकड़ों में बांटा गया है तो एक बटे चार का वर्ग करेंगे तो एक बटे सोलह विकल्प डी सही होगा। अगला प्रश्न है, एक पारदर्शी माध्यम से दूसरे पारदर्शी माध्यम में प्रवेश करने पर एक प्रकाश किरण के लिए अपवर्तन कोण का मान आपतन कोण की तुलना में अधिक होता है यदि प्रकाश की किरण क्या हो। ए कह रहा है सघन माध्यम से विरल माध्यम में जा रही हो, बी कह रहा है विरल माध्यम से सघन माध्यम में जा रही हो, और सी सघन एवं विरल माध्यम की संयुक्त सतह की दिशा में जा रही हो, डी दोनों माध्यम एक ही हो। तो ये जैसा कि ये मान लीजिए ये जो है कि ये विरल चाहे सघन मानेंगे तो ये क्या मान लिया गया, ये सघन से कहाँ जा रही है, विरल माध्यम में जा रही है। तो यानी दोनों माध्यम में प्रवेश करने के बाद प्रकाश की किरण अपवर्तन कोण का मान आपतन कोण की तुलना में अधिक होगा। यानी जब ये जो है कि इस प्रश्न का सही उत्तर होगा विकल्प ए, सघन माध्यम से विरल माध्यम में जा रही है, यानी इसका जो है कि संकेत क्या हो जाएगा, स बी दो। स से सघन माध्यम से विरल माध्यम में जा रही है तो क्या होगा, अभिलंब से दूर हटेगी, दूर हटेगी तो कोण क्या हो जाएगा, अधिक बनेगा। अगर यही जो है कि विरल से सघन में जाएगी तो अभिलंब की ओर झुक जाएगी। तो इसका संकेत हम क्या करेंगे, बी स झू, यानी अभिलंब की ओर ये झुक जाएगी। और ये जो है कि जब आपतन कोण का मान कोण की तुलना में अधिक होगा, अपवर्तन कोण का मान आपतन कोण की तुलना में अधिक होगा, तो यानी सघन माध्यम से स बी दो यानी क्या हो जाएगी, अभिलंब से दूर हट जाएगी, तो कोण अधिक हो जाएगा। तो इस प्रश्न का विकल्प ए सघन माध्यम से विरल माध्यम में जा रही हो, ये प्रश्न का विकल्प ए सही है, विकल्प ए सही है। तो अगला प्रश्न देख, अगला प्रश्न कर रहा है, विद्युत धारा का मापन किया जाता है। मापन यानी इसको मापने का क्या जो है कि यंत्र है। A volt meter, B ammeter, C galvanometer, D ऊर्जा मीटर। तो विद्युत धारा का मापन किससे किया जाता है? अमीटर से किया जाता है, अमीटर से किया जाता है। अगला है धावन सोडा का रासायनिक सूत्र। धावन सोडा ये जो है कि लघुत्तरी में पूछता है कि धावन सोडा के बनाने के विधि, उसके गुण और उसके अणुसूत्र और उसके रासायनिक गुण और उसके उपयोग ये पूछा जाता है। और यहाँ पर ऑब्जेक्टिव में इसका सूत्र पूछ लिया है। तो देखिए ए कह रहा है N A O H, B N A H C O three और सी कह रहा है N A two C O three into ten H two O और D C A O C L two. तो इसमें देखिए धावन सोडा ये सोडियम हाइड्रोक्साइड है, ये नहीं होगा। ये सोडियम बाइकार्बोनेट है, ये खाने वाला सोडा है। N A two C O three into ten H two O ये, ये जो है कि धावन सोडा है और C A O C L two ये ब्लीचिंग पाउडर है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प C N A two C O three into ten H two O, ये जो है कि क्या होगा, धावन सोडा का रासायनिक सूत्र होगा। अगला प्रश्न है, एक विलयन नीले लिटमस को लाल कर देता है, इसका पीएच मान होगा। तो इसमें हम जानते हैं कि नीले लिटमस को कौन लाल करेगा, तो इसके लिए एक संकेत हमने बनाया है अनिल। अनिल याद रहेगा तो क्या समझ में आ जाएगा, ये अ से अम्ल, नी से नीला, ल से लाल। तो ये क्या हो जाएगा, नीले लिटमस को लाल करेगा तो क्या होगा, अम्ल होगा। और जब अम्ल होगा तो हम जानते हैं कि अम्ल जो है कि उसका पीएच मान कितना होता है, सात से कम होता है। और क्षार जो होगा तो उसका मान सात से अधिक होता है और सात का मान क्या होता है, उदासीन होता है, जो शुद्ध जल का जो है कि पीएच मान होता है। तो इस तरह से हम देख रहे हैं, ए में छः दिया है, बी में सात दिया है, सी में आठ में दिया है, डी में दस दिया है। तो ये अनिल शब्द के द्वारा ये मिला कि नीले लिटमस को अ से अम्ल होगा और अम्ल का पीएच मान सात से कम होता है, तो विकल्प ए सही है, छः इसका पीएच मान होगा। अगला कह रहा है, निम्न में से किस कार्बनिक यौगिक में कीटोनिक समूह उपस्थित है? कीटोनिक समूह उपस्थित है। अब विकल्प में देखिए, इस प्रश्न को दिया है C H three single bond C double bond O और सिंगल बांड ओ एच। ये एक विकल्प दिया है ए। बी कह रहा है C H three single bond C double bond O और C single bond C H three. C विकल्प कह रहा है C H three single bond C double bond O और सिंगल बांड एच। और डी कह रहा है H single bond C double bond O और सिंगल बांड ओ एच है। तो कीटोनिक समूह कौन सा है? तो इसमें कीटोनिक समूह जो है कि विकल्प B C H three single bond C double O और single bond C H three, विकल्प बी सही है, विकल्प बी सही है। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन ऊर्जा का सिक्का या मुद्रा के रूप में माना जाता है? सिक्का या मुद्रा के रूप में माना जाता है। A ADP, B ATP, C AMP और डी पायरुविक। ये जो है कि सिक्का या मुद्रा के रूप में किसको माना जाता है? ऊर्जा के रूप में एटीपी को। विकल्प बी सही है, विकल्प बी सही है। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा एक केवल जंतुओं में पाया जाता है? केवल जंतुओं में पाया जाता है। ए श्वसन, बी तंत्रिका तंत्र, सी हार्मोन, डी वृद्धि। ये सभी के सभी जो है कि जंतुओं और पौधों दोनों में पाया जाता है, लेकिन इनमें से कोई एक ऐसा है जो केवल जंतुओं में पाया जाता है, तो उसका उत्तर है विकल्प बी तंत्रिका तंत्र केवल जो है कि जंतुओं में पाया जाता है, पौधों में नहीं पाया जाता है। अगला प्रश्न है, मेंडल ने अपना प्रयोग निम्न में से किस पौधे पर किया था? मेंडल सब लोग जानते हैं कि ये जो है कि मटर के पौधे पर किया था। ए मटर, बी चना, सी गुड़हल, डी राइजोपस। तो ये मेंडल ने अपना प्रयोग मटर के पौधे पर किया था। विकल्प ए सही है। ये क्वेश्चन काफ़ी आसान और काफ़ी बार परीक्षा में पूछा गया है। अगला प्रश्न है, एक गोलीय दर्पण की वक्रता त्रिज्या 30 सेंटीमीटर है, इसका फोकस दूरी है। तो इसमें दिया है कि गोलीय दर्पण की वक्रता त्रिज्या 30 दिया है, यानी 30 सेंटीमीटर है। वक्रता त्रिज्या, वक्रता त्रिज्या आर बराबर दिया 30 सेंटीमीटर और एफ बराबर निकालना है। तो हम जानते हैं कि एफ बराबर क्या होता है, आर बाई जो है कि टू एफ होता है, तो आर बाई टू हो जाएगा, एफ बराबर आर बटे टू। तो आर का मान तीस दिया है, तीस बटे दो बराबर पंद्रह सेंटीमीटर। तो इस विकल्प में जो है कि दिया है दस सेंटीमीटर, पंद्रह सेंटीमीटर, तीस सेंटीमीटर और डी दस सेंटीमीटर। तो वक्रता त्रिज्या बराबर क्या होता है, टू एफ होता है। तो फोकस दूरी बराबर क्या आ जाएगा, आर बटे टू। तो इससे जो है कि आर का मान दिया है तीस, तीस बटे दो, तो इसका उत्तर आ जाएगा विकल्प बी पंद्रह सेंटीमीटर, विकल्प बी पंद्रह सेंटीमीटर। अगला प्रश्न कर रहा है, किसी वस्तु का आभासी सीधा बड़ा प्रतिबिंब प्राप्त करने के लिए बहु वस्तु को उत्तल लेंस के सामने रखते हैं, वस्तु को उत्तल लेंस के सामने रखते हैं। तो इसमें देखिए विकल्प दिया है ए लेंस के मुख्य फोकस पर, बी फोकस दूरी के दोगुनी दूरी पर, सी अनंत पर, डी लेंस के प्रकाशी केंद्र और प्रथम मुख्य फोकस के बीच। तो इसका जो है कि उत्तर जो है कि विकल्प डी होगा, विकल्प डी होगा। लेंस के प्रकाशी केंद्र और मुख्य फोकस के बीच रखा जाएगा तो वस्तु का प्रतिबिंब कहाँ पर बनेगा, आभासी बनेगा, सीधा बड़े बनेगा, बड़ा बनेगा और प्राप्त करने के लिए वस्तु उत्तल लेंस के सामने रखते हैं और इसका जो है कि उत्तर विकल्प डी होगा। अगला प्रश्न कह रहा है वैद्युत ऊर्जा का मात्रक, वैद्युत ऊर्जा का मात्रक पूछ रहा है, A volt, B watt, C kilowatt, D kilowatt घंटा। अब जो है कि वैद्युत ऊर्जा का मात्रक क्या होगा, किलोवाट घंटा होगा, विकल्प डी किलोवाट घंटा। अगला प्रश्न है वैद्युत ऊर्जा का मापन करते हैं यानी किस यंत्र से करते हैं, ए विद्युत जनित, बी धारामापी, सी अमीटर, डी विद्युत मोटर द्वारा। तो वैद्युत ऊर्जा का मापन धारामापी से किया जाता है, विकल्प बी सही है, विकल्प बी सही है। अगला प्रश्न है कार्बन परमाणु की संयोजकता होती है, कार्बन परमाणु की संयोजकता होती है ए दो, बी तीन, सी चार, डी पाँच। तो कार्बन की चार जो है कि संयोजकता होती है, विकल्प सी सही है, कार्बन की चार संयोजकता होती है। अगला है कैल्शियम फास्फेट का सूत्र है, कैल्शियम फास्फेट का सूत्र है C A P O three twice, B C A P O four और C C A P O four twice और D C A P two O four. तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प C C A P O four twice, C A P O four twice. अगला प्रश्न है रासायनिक समीकरण। रासायनिक समीकरण दिया है और इसमें बताना है कि कौन सा विकल्प सही है। दिया है रासायनिक समीकरण B A C L two plus H two S O four, ये जो है कि उत्पाद बन रहा है B A S O four plus two H C L. अब इसमें देखिए B A C L two और H two S O four में जो है क्या कर लेता है, ये जो है कि सी एल टू हाइड्रोजन के साथ क्रिया कर लेता है और ये सल्फेट जो है कि B A S O four के साथ जुड़ जाता है, तो बना है B A S O four plus two H C L. तो ये योगात्मक अभिक्रिया है, बी, बी ये जो है कि निराकरण है, सी अवक्षेपण है, डी इनमें से कोई नहीं है। तो ये क्या हो रहा है, ये अवक्षेप प्राप्त हो रहा है इसको करने से, तो जो है कि क्रिया करने से। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी अवक्षेपण, अवक्षेपण होगा। अगला प्रश्न है क्लोरोफिल, क्लोरोफिल अवशोषित करता है। क्लोरोफिल क्या अवशोषित करता है? ए जल, बी खनिज लवण, सी प्रकाश ऊर्जा, डी ऑक्सीजन। तो क्लोरोफिल जो पेड़ों की पत्तियां होती है, हरी पत्तियां होती है, वो प्रकाश ऊर्जा को अवशोषित करती है। विकल्प सी सही है, विकल्प सी सही है। अगला प्रश्न है जैव विकास का सिद्धांत प्रतिपादित करने वाले वैज्ञानिक का नाम है। वैज्ञानिक का नाम है क्या? A Charles Darwin, B Gregor Mendel, C Jagdish Chandra Bose, D doctor Hargobind Khorana. इस प्रश्न का जैव विकास का सिद्धांत का प्रतिपादित करने वाले वैज्ञानिक का नाम है चार्ल्स डार्विन। विकल्प ए चार्ल्स डार्विन, विकल्प ए चार्ल्स डार्विन। अगला है मानव में भ्रूण का पोषण मिलता है। भ्रूण का पोषण, भ्रूण का पोषण कहाँ होता है? तो ए अंडाशय में, बी प्लेसेंटा में, सी वृक्क में और डी फैलोपियन ट्यूब में। तो भ्रूण का पोषण कहाँ होता है? प्लेसेंटा में होता है। विकल्प बी प्लेसेंटा में होता है। अगला प्रश्न है निम्न में से कौन विषम पोषी नहीं है? विषम पोषी पूछ रहा है। ए फफूंदी, बी फीताकृमि, C yeast, D money plant. इसमें जो है कि विषम पोषी क्या है? विकल्प डी मनी प्लांट है, विकल्प डी मनी प्लांट। अगला प्रश्न है अवतल दर्पण के फोकस पर रखी वस्तु का प्रतिबिंब बनता है। अवतल दर्पण के फोकस पर रखा वस्तु का प्रतिबिंब कहाँ बनेगा? ए वक्रता केंद्र, बी दर्पण के पीछे, सी अनंत पर और डी ध्रुव पर। तो इसमें देखिए अवतल दर्पण के फोकस पर रखा वस्तु का प्रतिबिंब कहाँ बनेगा?
अनंत पर बनेगा। और जब वस्तु अनंत पर रखा जाएगी तो उसका प्रतिबिंब कहाँ बनेगा? फोकस दूरी पर बनेगा, यानी एक दूसरे के ये उल्टा होगा। तो इस तरह से जो है कि ये प्रश्न को जो है कि आप लोग कर लेंगे। अगला प्रश्न कह रहा है, पाँच ओम प्रतिरोध तार को पाँच बराबर टुकड़ों में काटने पर प्रत्येक टुकड़े का प्रतिरोध होगा। यानी जैसे ये मान लीजिए कि ये एक लंबा सा प्रतिरोध दिया हुआ है और इसको पाँच बराबर भागों में बांटा जाएगा तो दो दो चार एक पाँच, तो ये प्रत्येक कितने ओम के होंगे? तो एक एक ओम के हो जाएँगे। पाँच बराबर भाग में पाँच ही प्रतिरोध है पाँच ओम के, और उसको जो है कि पाँच बराबर भागों में बांटेंगे तो एक के बराबर आएगा, तो विकल्प डी एक ओम के बराबर होगा। अगला प्रश्न है, वैद्युत शक्ति का मात्रक होता है। वैद्युत शक्ति का मात्रक होता है A volt, B watt, C ampere, D ohm. तो इस तरह से इस प्रश्न में देखिए तो वैद्युत शक्ति का मात्रक इसमें वाट होगा, वाट होगा। प्रोपेनल है, प्रोपेनल है क्या है? A C two H five O H, B C three H six O और C C four H eight O और D C three H five O. तो इस प्रश्न में प्रोपेनल क्या है? विकल्प बी है C three H six O. अगला प्रश्न है, डॉट डॉट ठंडे तनु अम्ल से हाइड्रोजन गैस बनाता है। ठंडे तनु अम्ल से हाइड्रोजन गैस बनाता है A silica, B copper, C zinc, D carbon. तो इसमें क्या हो जाएगा? जिंक ठंडे तनु से हाइड्रोजन गैस बनाता है, विकल्प सी सही है। जिंक क्या करता है? ठंडे तनु अम्ल से हाइड्रोजन गैस बनाता है। अगला प्रश्न है, मानव में गुणसूत्रों की संख्या होती है ए बयालीस, बी चौवालीस, सी छियालीस, डी अड़तालीस। तो इस प्रश्न का सही उत्तर विकल्प सी छियालीस होता है, विकल्प सी छियालीस। अगला प्रश्न कह रहा है, निम्न में से कौन मानव मादा जनन तंत्र का भाग नहीं है? मादा जनन तंत्र का भाग नहीं है। ए अंडाशय, बी गर्भाशय, सी शुक्रवाहिका और डी डिंबवाहिनी। यह गर्भाशय में जो है क्या होता है? मादा जनन तंत्र का अंग में अंडाशय होता है, गर्भाशय होता है और डिंबवाहिनी होता है। शुक्रवाहिका विकल्प सी नहीं होता है, विकल्प सी शुक्रवाहिका। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा जीन प्रारूप शुद्ध गोल बीजों को प्रकट करता है? शुद्ध गोल बीजों का, यानी ये जो है कि मेंडल जो है कि मेंडल, ये जो है कि मेंडल का जो है कि क्या है, ये सिद्धांत पर है।
तो पहला विकल्प कह रहा A small T T, B capital T small T, C small T capital T और डी आर। ये राउंड का होगा, तो गोल का पूछ रहा है तो ये आर आर होगा, ये विकल्प डी आर आर होगा। अगला है पादपों में जाइलम का कार्य होता है। जाइलम, जाइलम क्या करता है? पौधों के जड़ों से जल को तनों और पत्तियों तक पहुंचाने का काम करता है। तो इसमें विकल्प दिया है ए उत्सर्जी वर्ज्य पदार्थों का संवहन, बी जल का संवहन, सी भोजन का संवहन, डी अमीनो अम्ल का संवहन। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है जाइलम क्या करता है? जल का संवहन करता है। इसी में एक फ्लोएम भी आता है जो भोजन को चारों तरफ फैलाता है, जो सूर्य के प्रकाश में भोजन बनता है उससे जो है कि पूरे जो है कि पौधों में पहुंचाता है। अगला प्रश्न है वाई के सापेक्ष, वाई के सापेक्ष माध्यम का अपवर्तनांक अधिकतम होता है। वाई के सापेक्ष ए हीरा, बी जल में, सी कांच में, डी तारपीन के तेल में। तो वाई के सापेक्ष अपवर्तनांक किसका अधिक होगा? हीरा का होगा। ए विकल्प हीरा, हीरा का होगा। अगला प्रश्न है निकट दृष्टि दोष निवारण के लिए चश्मे में प्रयुक्त करना चाहिए। ए अवतल दर्पण, बी अवतल लेंस, सी उत्तल दर्पण, डी उत्तल लेंस। तो निकट दृष्टि दोष में क्या होता है, इसके लिए भी एक ट्रिक है जिसके आधार पर हम निकट दृष्टि दोष और दूरदृष्टि दोष को हम जो है कि सही चश्मे में प्रयुक्त होने वाले लेंस को बता सकते हैं। दर्पण तो होता नहीं है, चश्मा जब भी बनेगा तो उसमें लेंस का प्रयोग किया जाता है। तो अनी एक शब्द आता है अनी, और दूसरा आता है उदू। तो अ से अवतल लेंस, अन्नी से निकट दृष्टि दोष होगा तो इसके निवारण के लिए अन्नी का प्रयोग करेंगे नहीं अवतल लेंस का। और यदि दूर दृष्टि पूछता तो उदू लिखते, उससे उत्तल लेंस का प्रयोग करते और दूरदृष्टि दोष को निवारण के लिए। तो इस प्रश्न का सही उत्तर विकल्प बी है। निकट दृष्टि का पूछा है तो अन्नी हो जाएगा, तो इस प्रश्न का सही उत्तर विकल्प बी अवतल लेंस होगा। अगला प्रश्न क्या कह रहा है, चुंबकीय बल रेखाएं। चुंबकीय बल रेखाएं ए सदैव समांतर, बी एक बिंदु पर मिलती है, सी एक दूसरे को कभी नहीं काटती है, डी परस्पर काटती है। जैसे मान लीजिए कि ये एक जो है कि कुंडली है, चुंबक है, तो इधर से जो है कि क्या करती है, ऐसे जो है कि ये जाएगी, ऐसे जाएगी, ऐसे जाएगी, उसी तरह से नीचे से जाएगी। तो ये क्या होगा, ये कभी काट नहीं रही है, ये एक दूसरे को कभी नहीं काट रही है, ये एक सिरे से दूसरे सिरे तक जो है कि ये क्या होती है, चुंबकीय बल रेखाएँ निकलती है और पहुँच जाती है, लेकिन बीच में किसी के साथ कोई क्रॉस नहीं होता है, काटती नहीं है। तो ये जो है कि एक दूसरे को कभी नहीं काटती। विकल्प सी सही है, कभी नहीं काटती है। अगला प्रश्न है, यदि फाई बराबर चुंबकीय फ्लक्स है, फाई को क्या लिखेंगे, चुंबकीय फ्लक्स, और बी को चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता तथा तथा जो है कि ए अनुप्रस्थ परिच्छेद का क्षेत्रफल, तो इनके बीच सही संबंध क्या होगा या सही संबंध है। तो ये देखिए दे रहा है विकल्प में ए बी बराबर फाई अपान ए, बी बराबर बी विकल्प कह रहा है फाई बराबर बी अपान ए, और सी कह रहा है ए बराबर बी इंटू फाई, और डी कह रहा है बी बराबर फाई इंटू ए। तो इसका हम सूत्र जानते हैं क्या होता है, फाई बराबर फाई बराबर होता है बी इंटू ए। तो बी इंटू ए नहीं दिया है तो अब इसको हम क्या कर लेंगे, बदल देते हैं फाई में हम जो है कि, तो ये क्या कर देंगे कि ये हो जाएगा बी बराबर फाई बटे ए, यानी ये इस तरह का जो है कि कोई ऑप्शन दिया है तो ऑप्शन ए दिख रहा है, बी बराबर फाई बटे ए, विकल्प ए सही है, बी बराबर फाई बटे ए। अगला प्रश्न कह रहा है शुद्ध जल का पीएच मान होता है, शुद्ध जल का A zero B one C सात और डी चौदह। तो शुद्ध जल का पीएच मान कितना होता है, उदासीन होता है जल। तो इस प्रश्न का सही उत्तर विकल्प सी सेवन होगा। अगला प्रश्न है, अम्ल से हाइड्रोजन हटाने वाला धातु है, अम्ल से हाइड्रोजन हटाने वाला धातु कौन सा है? तो इसको देखिए, ए जेड एन यानी zinc, B copper, C A G और डी एच जी, यानी हाइड्रोजन को वही हटाएगा जो हाइड्रोजन से अधिक सक्रिय होगा, यानी आवर्त सारणी में हाइड्रोजन से जो ऊपर होगा वो सक्रियता क्रम में वही जो है कि अम्ल से हाइड्रोजन हटाने वाला धातु होगा। तो ये होगा सिल्वर, ए जी, विकल्प सी ए जी। वह प्रक्रियाएँ जिनमें जटिल कार्बनिक अणु सरल अणुओं में टूटते हैं, वह प्रक्रियाएँ जिनमें जटिल कार्बनिक अणु सरल अणुओं में टूटते हैं, इसका जो है कि ए कह रहा है उपचयी अभिक्रियाएं, बी अपचयी अभिक्रियाएं, सी ए व बी दोनों, और डी कह रहा है सामान्य अभिक्रियाएं। तो वह वह प्रक्रियाएँ जिनमें जटिल कार्बनिक अणु सरल अणुओं में टूटते हैं तो अपचयी अभिक्रियाएँ होता है। विकल्प बी सही है, अपचयी अभिक्रियाएँ। अगला प्रश्न है, प्रोपेन का रासायनिक सूत्र है। प्रोपेन का रासायनिक सूत्र है A C H four, B C three H eight, C C four H ten और D C two H six. तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा C three H eight, C three H eight, विकल्प बी। अगला प्रश्न है, चर्मदाह या पेलेग्रा रोग निम्नलिखित में से किस विटामिन की कमी से, किस विटामिन की कमी से होता है? किस विटामिन की कमी से होता है? अब विकल्प ए देखिए, विटामिन ए, बी कह रहा है कि vitamin B two, C vitamin B six और डी कह रहा है विटामिन बी ट्वेल्व। तो इस प्रश्न में पेलेग्रा रोग जिसको कहा जाता है वो विटामिन बी के कारण होता है और विटामिन बी में ही सब दिया है B one, B two, B six, B twelve. तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा विटामिन बी सिक्स, जो पेलेग्रा जैसी बीमारी को ठीक करता है, होने नहीं देता है। अगर इसकी कमी होगी तो पेलेग्रा की बीमारी हो जाती है। अगला प्रश्न है, हीमोग्लोबिन महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। हीमोग्लोबिन किसमें अपनी भूमिका निभाता है महत्वपूर्ण? ए श्वसन में, बी उत्सर्जन में, सी पाचन में, डी पोषण में। तो ये उत्सर्जन में नहीं निभाता है, पाचन में भी नहीं निभाता है, पोषण में भी नहीं निभाता है। तो विकल्प ए बचा है श्वसन में। ये हीमोग्लोबिन में ऑक्सीजन होता है जो हमारे शरीर को ऑक्सीजन को भी पूर्ति करता है। विकल्प ए सही है, श्वसन। अगला प्रश्न है, फ्लोएम द्वारा भोजन का स्थानांतरण होता है। फ्लोएम द्वारा भोजन का स्थानांतरण होता है ए प्रोटीनों के रूप में, बी वसा के रूप में, सी सुक्रोज के रूप में, डी वसीय अम्ल के रूप में। इस प्रश्न का सही उत्तर विकल्प सी सुक्रोज के रूप में, सुक्रोज के रूप में होता है। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न है, कोई दर्पण किसी भी वस्तु का प्रतिबिंब सदैव सीधा बनाता है, दर्पण है। कोई दर्पण किसी भी वस्तु का प्रतिबिंब सी, सदैव सीधा बनाता है, दर्पण है। दर्पण है, ये जो है कि सीधा बनाता है, दर्पण है। ए समतल, बी उत्तल, सी अवतल, डी समतल या उत्तल। तो ये जो है कि प्रतिबिंब जब भी सीधा बनेगा तो दर्पण क्या होगा? समतल होगा या उत्तल होगा, विकल्प डी। अगला प्रश्न है, अगला प्रश्न है, सामान्य आँख के लिए दूर बिंदु होता है। सामान्य आँख के लिए दूर बिंदु होता है ए 25 सेंटीमीटर, बी 50 सेंटीमीटर, सी अनंत और डी 100 सेंटीमीटर। तो सामान्य आंख के लिए दूर बिंदु क्या होगा? अनंत होगा। अनंत इसलिए होगा कि हम जो है कि अपनी आंख से आसमान को देख लेते हैं, तारों को देख लेते हैं, सूर्य को, चंद्रमा को, तो ये हमारी बिंदु क्या होगा? दूर बिंदु क्या होगा? अनंत होगा। अगला प्रश्न कर रहा है, किसी चालक में दो एम्पियर की धारा प्रवाहित हो रही है, दो सेकंड में चालक से गुजरने वाले आवेश की मात्रा होगी। आवेश क्यू पूछ रहा है, क्यू पूछ रहा है कि क्यू बराबर क्या होगा, और दिया क्या है? आई दिया है दो और टी दिया है दो, तो सूत्र क्या होता है? क्यू बराबर आई इंटू टी, यानी दो गुणे दो बराबर चार कुलाम। उत्तर ए दिया है चार coulomb, B one coulomb, C six coulomb, D eight coulomb. तो इस प्रश्न का सही उत्तर विकल्प ए चार कुलाम होगा। अगला प्रश्न कर रहा है, प्रेरित विद्युत धारा की दिशा ज्ञात करने का नियम है। प्रेरित विद्युत धारा की दिशा ज्ञात करने का नियम है ए फ्लेमिंग के बाएं हाथ का नियम, बी फ्लेमिंग के दाएं हाथ का नियम, सी ओम का नियम और डी इनमें से कोई नहीं। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा फ्लेमिंग के दाएं हाथ का नियम, फ्लेमिंग के दाएं हाथ का नियम। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन अम्लीय लवण कौन सा है? अम्लीय लवण कौन सा है? के सी एन है कि N A H S O four है कि एन ए सी एल है कि N A two S O four है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा अम्लीय लवण का विकल्प B N A H S O four, N A H S four. अगला प्रश्न है कि एक अभिक्रिया दिया है कि F E two O three plus aluminium और ये जो है कि क्या करता है, जो है कि ये जो है कि टू ए एल है, तो ये जो है कि क्या करेगा, तो A L two O three और एफ ई क्या हो जाएगा, ये जो है कि अभिक्रिया करके बनता है। तो क्या हो जाता है, एल्युमिनियम जो है कि फेरस को हटा देता है क्योंकि फेरस अधिक क्रियाशील है, और जो है कि वियोजन अभिक्रिया, बी संयोजन अभिक्रिया, सी विस्थापन अभिक्रिया, डी द्विविस्थापन अभिक्रिया। यानी ये क्या कर दे रहा है, ऑक्साइड के साथ जो है कि फेरिक ऑक्साइड के साथ जो है कि एल्युमिनियम जो है कि फेरस को जो है कि क्या कर देता है, विस्थापित कर देता है। तो विकल्प सी विस्थापन अभिक्रिया होगा। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी विस्थापन अभिक्रिया। अगला प्रश्न है, एल्युमिनियम की सतह पर ऑक्सीजन की परत बनना कहलाता है। एल्युमिनियम की सतह पर ऑक्सीजन की परत बनना कहलाता है A anodising, B catenation, C बेसेमरीकरण और डी इनमें से कोई नहीं। इस प्रश्न का सही उत्तर है ए एनोडिंग, ए एनोडिंग।
अगला प्रश्न है, मेंडल के अनुसार मटर के शुद्ध लंबे पौधे का जीन प्रारूप है। जीन प्रारूप है मटर के शुद्ध लंबे पौधे का जीन प्रारूप है। A capital T small T, B small T T और सी कैपिटल टी टी और डी स्मॉल टी और कैपिटल टी। तो इस प्रश्न का शुद्ध लंबे पौधे के लिए क्या होगा? तो कैपिटल टी टी विकल्प सी सही है। मूत्र का निर्माण होता है, मूत्र का निर्माण होता है ए वृक्क में, बी यकृत में, सी प्लीहा में, डी हृदय में। तो मूत्र का निर्माण कहाँ होता है? वृक्क यानी किडनी में होता है। विकल्प ए सही है। लार में कौन सा एंजाइम पाया जाता है? लार में कौन सा एंजाइम पाया जाता है? A pepsin, B amylase, C ptyalin और डी लाइपेज। तो इस प्रश्न का उत्तर है लार में कौन सा एंजाइम? एमाइलेज, विकल्प बी एमाइलेज पाया जाता है। अगला प्रश्न है, स्वपोषी पोषण हेतु क्या आवश्यक है? स्वपोषी पोषण हेतु क्या आवश्यक है? ए कार्बन डाइऑक्साइड तथा जल, बी क्लोरोफिल, सी सूर्य का प्रकाश, डी उपर्युक्त सभी। तो इस प्रश्न में भी स्वपोषी पहले भी आया था लेकिन यहाँ पर भी आया है। तो इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प डी उपर्युक्त सभी, उपर्युक्त सभी। इस तरह से हमारे जो है कि पैंसठ जो है कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जो महत्वपूर्ण है परीक्षा में आप लोगों को अच्छा अंक दिलाएगा। आप लोग इसे पढ़िए और तैयार कीजिए। अब जो है कि इसका दूसरा पार्ट हम जो है कि लघुत्तरीय और दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों पर थोड़ी सी चर्चा करते हैं और कुछ प्रश्नों का उत्तर भी आप लोगों को बताया जा रहा बताएंगे। और आप लोग जो है कि अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो आप लोग इसे सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए अगर वीडियो अच्छा लगे तो। तो आइए अब शुरू करते हैं हम लोग जो है कि लघुत्तरीय प्रश्नों। लघुत्तरीय प्रश्न, पहला प्रश्न है, दहन अभिक्रिया पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। दहन, दहन यानी जलने पर, यह जो है कि अभिक्रिया पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। यह कह रहा है वह रासायनिक अभिक्रिया जिसमें कोई भी पदार्थ वायु यानी ऑक्सीजन की उपस्थिति में जल जाता है या ऑक्सीकृत हो जाता है, दहन अभिक्रिया कहलाता है। ये छोटा सा परिभाषा है, आप लोग इसे तैयार कर लीजिए और देख लीजिए कैसे लिखना है। तो वह रासायनिक अभिक्रिया जिसमें कोई भी पदार्थ वायु यानी ऑक्सीजन की उपस्थिति में जल जाता है या ऑक्सीकृत हो जाता है, दहन अभिक्रिया कहलाता है। उदाहरण, एलपीजी के प्रमुख घटक butane C four H ten का दहन वायु के साथ करने पर कार्बन डाइऑक्साइड गैस प्राप्त होती है। देखिए ब्यूटेन लिखा गया है C four H ten plus तेरह बटे दो ओ टू ये जो है कि उत्पाद बना रहा है सी फोर एच टेन और प्लस तेरह ओ, और इसी को जो है कि हम लोग, हम समझाने के लिए आप लोग को दो बार फिर किए हैं सी फोर एच टेन और तेरह बटे टू ओ ओ टू को तेरह ओ कर दिया गया और ये जो है कि क्या हो गया four C O two plus five H two O, ये और ये कट गया और इसके बाद से जो है कि फिर इसको जोड़ देंगे तो ये क्या आ गया C four H ten plus तेरह बटे दो ओ टू और मिल करके four C O two plus five H two O. ये देखिए चार कार्बन है तो चार कार्बन यहाँ पर है, हाइड्रोजन दस है और जो है कि यहाँ पर कितना है तेरह है, दस और तेरह तेईस, तेईस है तो यहाँ पर आठ हो गया और यहाँ पर क्या हो गया जो है कि ये जो है कि दो दो कट गया तो ये जो है कि ये तेरह और दस तेईस है तो यहाँ पर आठ और ये जो है कि एच टू ओ जो है कि तो इस तरह से जो है कि आप लोग का ये समीकरण संतुलित है और ये आपका सही जो है कि उदाहरण है। अगला प्रश्न कह रहा है साबुनीकरण पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए, साबुनीकरण पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। तो इसका उत्तर देखिए, उच्च अणुभार वाले मोनोकार्बोक्सिलिक अम्लों के सोडियम तथा पोटेशियम लवण साबुन कहलाते हैं। यानी उच्च अणुभार वाले मोनोकार्बोक्सिलिक अम्लों के सोडियम तथा पोटेशियम लवण साबुन कहलाते हैं। ये तेलों और वसाओं के तनु तनु NaOH यानी सोडियम हाइड्रोक्साइड या पोटेशियम हाइड्रोक्साइड द्वारा जल अपघटन से प्राप्त किए जाते हैं। इस क्रिया को साबुनीकरण कहते हैं। साबुन बनाने की रासायनिक अभिक्रिया साबुनीकरण, इसको देखते हैं। अब देखिए रिएक्शन में, ये रिएक्शन एक साइड में तीन जो है कि बना हुआ है, जैसे C H two O C O C seventeen H thirty five और सी से सिंगल बांड से जुड़ा हुआ है C H O C O C seventeen H thirty five और फिर सी से जो है सिंगल बांड से C H two O C O C seventeen H thirty five, इसको ट्राई स्टेरिन या बसा बोलते हैं, इसको ट्राई स्टेरिन बसा बोलते हैं, plus sodium hydroxide plus three N A O H से क्रिया करके ये क्या बना लिया C H two O H और कार्बन के साथ जुड़ा है C H O H plus three, three three C seventeen H thirty five C O O N A और ये जो है कि फिर जुड़ा हुआ है C H two O H, इसको हम ग्लिसरॉल बोलते हैं। और ये जो है कि जो ये वाला बन करके निकल रहा है उत्पाद C three C seventeen H thirty five C O O N A, ये साबुन का जो है कि जो है कि अभिक्रिया के द्वारा साबुन बनता है, इसका ये फार्मूला है, सूत्र है। अगला प्रश्न कह रहा है कि रासायनिक अभिक्रिया किसे कहते हैं, यह कितने प्रकार का होता है, उदाहरण सहित समझाइए। ये जो है कि आपका रसायन विज्ञान के ये जो है कि लॉन्ग क्वेश्चन बनेंगे जो इसमें आपको हम दिए हैं, आप इसे पढ़िए और इसे तैयार कीजिए। ये जो है कि रासायनिक अभिक्रिया किसे कहते हैं, जो हमारे पिछले वीडियो में इस अभिक्रिया को बताए, को पढ़ाए हैं, बताए हैं, और इसे जो है कि आप लोग वहाँ से तैयार कर लीजिए। अगला है मेंडलीफ की आवर्त नियम तथा इस नियम की दो विशेषताएं। ये भी क्वेश्चन पिछली वीडियो में आप लोगों को जो है कि विस्तृत वाले में दिया गया है, पूरा हल कराया गया है। और अगला है समजातीय श्रेणी क्या है, समजातीय श्रेणी क्या है, उदाहरण सहित समझाइए। इस प्रश्न को भी जो है कि आप लोगों को पिछले वीडियो में बताया गया है और पढ़ाया गया है, लिखाया गया है। और अगला क्वेश्चन है विरंजक चूर्ण, ब्लीचिंग पाउडर का रासायनिक नाम, गुण व उपयोग। ये भी प्रश्न आप लोग को पिछले वीडियो में मिल जाएगा। अगला क्वेश्चन है बेकिंग सोडा बनाने की विधि, गुण, अणुसूत्र लिखिए तथा उपयोग बताइए। तो ये प्रश्न जो है कि रसायन विज्ञान के लिए महत्वपूर्ण है। इन प्रश्नों को आप लोग तैयार कीजिए और अधिक से अधिक जो है कि प्रश्नों को हल करके अधिक से अधिक अंक प्राप्त कीजिए। ये जो है कि आप लोगों के लिए बड़ी वीडियो अवश्य है, लेकिन पूरे जो है कि टॉपिक को कवर किया जा रहा है, जिसे आप लोग इसे देख करके आप लोग इससे अधिक से अधिक लाभ उठाएं। अभी रसायन विज्ञान के कुछ और क्वेश्चन है जो शॉर्ट क्वेश्चन है। जैसे क्वेश्चन है निस्तापन तथा भर्जन में क्या अंतर है, निस्तापन तथा भर्जन में क्या अंतर है। उत्तर ए, उत्तर देखिए, निस्तापन में अयस्क को निम्न ताप पर वायु की अनुपस्थिति या बहुत ही कम मात्रा में गर्म किया जाता है, जबकि भर्जन में अयस्क को उच्च ताप पर बिना पिघलाए वायु की नियंत्रित मात्रा में गर्म किया जाता है। यानी एक के लिए निस्तापन के लिए वायु अनुपस्थित चाहिए और भर्जन के लिए वायु की उपस्थिति में ये किया जाता है। तो इस तरह से जो है कि ये निस्तापन तथा भर्जन में अंतर है। अगला प्रश्न है प्लास्टर ऑफ पेरिस किसे कहते हैं, इसे बनाने की विधि, गुण व उपयोग बताइए। तो देखिए जिप्सम को, जिप्सम को 120 डिग्री से 130 डिग्री पर गर्म करने पर करने से प्लास्टर ऑफ पेरिस बनता है। जिप्सम को कितने डिग्री पर, 120 डिग्री से 130 डिग्री पर गर्म करने से प्लास्टर ऑफ पेरिस बनता है। बनाने की विधि तो देखिए ये लिखा गया है सी ए एस ओ फोर यानी two time C A S O four into two two H two O, यानी ये जल और क्या कर दिया गया, 120 से 130 डिग्री पर गर्म किया जा रहा है तो ये क्या बन रहा है, C A S O four twice into H two O plus three H two O. ये जो है कि ये जिप्सम का फार्मूला है और इसको 120 से 30 डिग्री पर गर्म किया जाता है तो ये C A S O four twice into H two O, ये प्लास्टर ऑफ पेरिस बन जाता है। फिर इसका उपयोग क्या है या गुण धर्म क्या है, तो गुण धर्म क्या है, प्लास्टर ऑफ पेरिस सफ़ेद रंग का चूर्ण है जो तेज गर्म करने पर सी ए एस ओ फोर में बदल जाता है। प्लास्टर ऑफ पेरिस सफ़ेद रंग का चूर्ण होता है जो तेज गर्म करने पर, यानी बहुत तेज गर्म किया जाएगा तो ये किस में बदल जाएगा, कैल्शियम सल्फेट में बदल जाता है। कैल्शियम सल्फेट यानी इसको हम क्या बोलते हैं, ये आपका प्लास्टर ऑफ पेरिस है, तेज गर्म करने पर ये कैल्शियम सल्फेट प्लस जल में टूट जाता है। अब इसका जो है कि प्लास्टर ऑफ पेरिस की जल से क्रिया कराने पर ऊष्मा उत्पन्न होती है। दूसरा गुण यह है कि प्लास्टर ऑफ पेरिस को, पेरिस की जल से अभिक्रिया कराने पर ऊष्मा उत्पन्न होती है और वह शीघ्रता से जिप्सम में बदलकर जम जाता है। इस क्रिया को प्लास्टर ऑफ पेरिस का जमना कहते हैं। इसको देखिए, C A S O four twice into H two O, ये क्या है, प्लास्टर ऑफ पेरिस है plus three H two O, ये मिल करके जिप्सम का निर्माण कर दिया। Two time C A S O four into two H two O, ये जिप्सम हो गया। अब उपयोग क्या है, उपयोग में देखिए शल्य चिकित्सा में प्लास्टर करने में, यानी शल्य चिकित्सा जब कोई भी व्यक्ति का हाथ पैर टूट जाता है तो उस कंडीशन में क्या किया जाता है, डॉक्टर द्वारा प्लास्टर कर दिया जाता है। दूसरा, मूर्तियों व खिलौने बनाने में भी उपयोग किया जाता है, मूर्तियों और खिलौने बनाने में भी उपयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, ऑक्सीकरण या अपचयन अभिक्रिया को उदाहरण सहित समझाइए। क्या करना है, ऑक्सीकरण या अपचयन अभिक्रिया को उदाहरण सहित समझाइए। आंसर, वह रासायनिक अभिक्रिया जिसमें ऑक्सीजन में वृद्धि या हाइड्रोजन में कमी हो तो ऐसी अभिक्रिया को ऑक्सीकरण अभिक्रिया कहते हैं। यानी इस प्रकार की रासायनिक अभिक्रिया हो जिसमें ऑक्सीजन में वृद्धि हो, यह दो ही बात कर रहा है, या तो ऑक्सीजन में वृद्धि हो या हाइड्रोजन में कमी हो, तो ऐसी अभिक्रिया को ऑक्सीकरण अभिक्रिया कहते हैं। देखिए ये जो है कि कॉपर है और प्लस ऑक्सीजन गैस है, ये दोनों मिल करके क्या कर रहे हैं, ऑक्सीजन इसमें क्या हो जा रहा है, जुड़ जा रहा है, ऑक्सीजन की वृद्धि हो गई कॉपर में, किसमें, कॉपर में। तो ये जो है कि आपका ये रासायनिक अभिक्रिया ऑक्सीकरण अपचयन अभिक्रिया को जो है कि ये दर्शाता है।
तो यहाँ पर हम टू लगा देंगे तो समीकरण भी संतुलित हो जाएगा, तो यहाँ भी टू सी यू ओ हो जाएगा। तो ये अपचयन विधि का जो है कि पूछे या ऑक्सीकरण पूछे, ये आप लोग इस तरह से हल कर सकते हैं। अगला प्रश्न है कि प्रकाश के परावर्तन के नियम लिखिए। प्रकाश के परावर्तन के नियम लिखिए। एक अवतल दर्पण से 10 सेंटीमीटर की दूरी पर वस्तु स्थित है। यदि दर्पण से आभासी प्रतिबिंब 20 सेंटीमीटर की दूरी पर बनता है तब दर्पण की वक्रता त्रिज्या ज्ञात कीजिए। यानी इसमें सवाल एक पार्ट में पूछा है प्रकाश के परावर्तन के नियम है और दूसरे पार्ट में जो है कि एक न्यूमेरिकल दे दिया है। तो आइए देखते हैं आंसर। प्रकाश के परावर्तन के नियम। प्रकाश के परावर्तन के नियम में दो नियम होते हैं, जिसमें कि पहला है कि कोण आई बराबर कोण आर, कोण आई बराबर कोण आर के बराबर होता है। कोण आई को हम क्या बोलते हैं? अपवर्तन कोण, और कोण आर को हम बोलते हैं परावर्तन कोण। तो ये जो है कि ये एक हो गया। दूसरा कह रहा है आपतित किरण, परावर्तित किरण व आपतन बिंदु पर अभिलंब तीनों एक ही तल में होते हैं। आपतित किरण, परावर्तित किरण, आपतन बिंदु बिंदु पर अभिलंब तीनों एक ही तल में होते हैं। तो ये जो है कि परावर्तन के तो नियम हो गए। अब सवाल में जो पूछा है, कह रहा है कि एक अवतल दर्पण 10 सेंटीमीटर की दूरी पर है। एक अवतल दर्पण जो है कि वस्तु की दूरी क्या लिखेंगे, अब इसको हल करते हैं। तो वस्तु की दूरी, वस्तु की दूरी यू बराबर कितना हो जाएगा, माइनस दस सेंटीमीटर। You minus दस होगा हमेशा, जो है कि दस सेंटीमीटर होगा। भी कितने दूरी पर बन रहा है, बीस सेंटीमीटर पर आभासी प्रतिबिंब बन रहा है। कितने प्रतिबिंब, प्रतिबिंब कहाँ बन रहा है, बीस सेंटी प्रतिबिंब, प्रतिबिंब भी बराबर कितना, बीस सेंटीमीटर। ये बीस सेंटीमीटर। तो फोकस दूरी ज्ञात करना है और वक्रता, वक्रता त्रिज्या, ये दो चीज ज्ञात करना है। तो जब हम फोकस दूरी निकाल लेंगे तो वक्रता त्रिज्या भी निकल जाएगी। तो अब इसके लिए हम फार्मूला लगाते हैं कि one upon F equal to one upon V plus one upon U plus one upon U. अब मान रख दीजिए, v का मान कितना है, एक बटे बीस और प्लस एक बटे ऋण दस। तो ये जो है कि बीस लघुत्तम हो गया, तो एक और ये प्लस माइनस तो माइनस दो, ये क्या हो जाएगा? माइनस दो। तो ये क्या आ जाएगा? माइनस एक बटे बीस। ये आ गया फोकस दूरी कितना आ गया? माइनस एक बटे एफ बराबर माइनस एक बटे बीस। तो एफ बराबर कितना आ गया? माइनस बीस सेंटीमीटर। अब ये जो है कि आपका निकल गया फोकस दूरी, तो फोकस दूरी निकल गया तो वक्रता त्रिज्या निकल जाएगा। तो वक्रता त्रिज्या बराबर क्या लिख देंगे? वक्रता त्रिज्या आर बराबर क्या हो जाएगा? टू गुणे एफ। तो ये क्या हो जाएगा? दो गुणे माइनस बीस बराबर माइनस चालीस सेंटीमीटर। ये आपका आंसर हो गया। ये जो है कि ये आपका जो है कि ये सवाल कंप्लीट हो गया। अब इसी में अगला प्रश्न कह रहा है, ये लंबा है, इसको आप लोगों को करना होगा। कह रहा है कि ओम का नियम क्या है, इसके सत्यापन के लिए आवश्यक प्रयोग का वर्णन परिपथ आरेख खींचकर कीजिए। ओम का नियम देख लीजिए क्या है। ओम का नियम, ओम के नियम के अनुसार जब भौतिक अवस्थाएँ, भौतिक अवस्थाएँ क्या होती है? ताप और दाब होती है, इसलिए जो है कि हम ब्रैकेट में लिख दिए हैं ताप दाब आदि जो भी होते हैं भौतिक अवस्थाएँ जो ओम के नियम पर लागू होता है, समान रहे तो किसी चालक में, तो किसी चालक में प्रवाहित होने वाली धारा आई उसके सिरों के बीच विभवांतर के समानुपाती होता है। जैसे विभवांतर प्रोपोर्शनल धारा, भी प्रोपोर्शनल आई। अब क्या लिखेंगे? भी बराबर स्थिरांक इंटू आई। एक स्थिरांक आ जाएगा तो ये प्रोपोर्शनल हट जाएगा। तो अब ये क्या हो गया? भी बराबर आर आई। तो आर क्या है? चालक का प्रतिरोध है। तो आर बराबर क्या लिख देंगे? भी बटे आई। और प्रतिरोध का मात्रक क्या हो जाएगा? विभवांतर का मात्रक बटे धारा का मात्रक। ये जो है कि क्या हो जाएगा? ये आर का मात्रक ओम होगा, या अगर वोल्ट प्रति एम्पियर होगा तो ये भी आप जो है कि प्रतिरोध का मात्रक होगा। अब ओम के नियम का सत्यापन, ओम का नियम का सत्यापन आप लोग कर लीजिएगा, हमने संक्षिप्त में यहाँ पर लिखा है, बाकी आगे का पार्ट आप लोग को जो है कि करना होगा। जैसे इस प्रयोग के लिए एक बैटरी, अमीटर, कुंजी, धारा नियंत्रक, प्रतिरोध तथा वोल्ट मीटर चित्र के अनुसार लगाते हैं। प्रतिरोध में प्रवाहित धारा आई अमीटर से तथा प्रतिरोध के सिरों के बीच विभवांतर भी वोल्ट मीटर द्वारा मापते हैं। अब ये जैसे देख लीजिए, ये जो है कि आपका बैटरी दिया गया है ये बैटरी है और ये जो है कि धारा नियंत्रक है और ये कुंजी है और ये जो है कि अमीटर है और ये जो है कि प्रतिरोध है, जो धनात्मक और ऋणात्मक ये अमीटर और ये वोल्ट मीटर ये दिया गया है। और इसको जो है कि आगे के जो है कि नियम का सत्यापन करेंगे तो इससे आप लोग लिख लीजिएगा। और जैसे यहाँ पर ये जो है कि वाई एक्सिस और ये एक्स एक्सिस है और ये जो है कि विद्युत धारा विभवांतर है, ये वो एक्स जो है कि विभवांतर पर है और जो है कि ओ वाई क्या है, धारा का है। तो इस पर जो है कि एक जो है कि सरल रेखा का जो है कि एक ग्राफ बनता है ओम के नियम में। और बाकी चीज़ें जो है कि आप लोग जो है कि किताब से आप लोग इसे कंप्लीट कर लीजिएगा। ये प्रश्न जो है कि काफ़ी इम्पॉर्टेंट है। आगे के प्रश्नों को अब हम लोग देखते हैं। अगला प्रश्न है, नेत्र की समंजन क्षमता से अभिप्राय है। नेत्र की समंजन क्षमता से अभिप्राय है। आंसर, नेत्र की वह क्षमता जिसके कारण वह अपनी फोकस दूरी को समायोजित करके निकट तथा दूरस्थ वस्तुओं को फोकसित कर लेता है, नेत्र की समंजन क्षमता कहलाती है। यानी किसी भी वस्तु को, चाहे वो दूर की हो चाहे नज़दीक की हो, वो जो है कि क्या करता है, नेत्र जो है कि हमारी क्या कर लेता है, फोकस दूरी को समायोजित कर लेता है और निकट और दूर की वस्तुओं को हम जो है कि स्पष्ट देख लेते हैं। इसी को नेत्र समंजन की क्षमता कहते हैं। अगला प्रश्न है, ये लॉन्ग क्वेश्चन है, आप लोगों को करना है। किस तरह से दिया है, दूरदृष्टि दोष किसे कहते हैं, यह किन कारणों से होता है, इस दोष के निवारण के लिए किस प्रकार का लेंस प्रयुक्त होता है, किस प्रकार का लेंस प्रयुक्त होता है, किरण आरेख द्वारा समझाइए। ये जो है कि यहाँ से आपको दो प्रश्न आते हैं, इस पर दो प्रश्न बनते हैं। एक दूरदृष्टि का हमने दिया है, आप इसे पढ़ लीजिए और इसका सचित्र जो है कि किताब से चित्र आरेख जो है कि खींचने सीख लीजिए। और इसके साथ साथ दूरदृष्टि है तो निकट दृष्टि दोष का भी दोनों में से एक ये कंफर्म क्वेश्चन रहेगा। अगला प्रश्न है, ये भी काफ़ी महत्वपूर्ण है। ये कह रहा है कि विद्युत मोटर का नामांकित चित्र बनाइए और उसके सिद्धांत तथा कार्य विधि स्पष्ट कीजिए। सिद्धांत तथा कार्य विधि स्पष्ट कीजिए। अगला प्रश्न है, तो इसको भी किताब से आप लोग इसे अच्छी तरह से चित्र को समझ लीजिए और उस चित्र के समझ करके उसके सिद्धांत और कार्य को लिख दीजिए। ये भी प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है। अगला प्रश्न है, नामांकित आरेख खींचकर किसी विद्युत जनित का सिद्धांत तथा कार्यविधि स्पष्ट कीजिए। ये जो है कि विद्युत जनरेटर के बारे में ये कह रहा है, इसके जो है कि सिद्धांत और कार्य को आप लोग पढ़ लीजिए, ये भी प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है। अगला प्रश्न है भौतिक विज्ञान का ही, फैराडे के विद्युत चुंबकीय प्रेरण के नियम लिखिए, प्रेरित विद्युत धारा की दिशा ज्ञात करने के संबंध में फ्लेमिंग का नियम लिखिए। तो इसमें जो है फैराडे का विद्युत चुंबकीय प्रेरण का नियम और फैराडे का जो है कि फ्लेमिंग का जो है कि दाएँ हाथ बाएँ हाथ के नियम को जो है कि लिखना है। तो इस तरह से ये प्रश्न जो है कि आप लोग के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है, इम्पॉर्टेंट है, इसे आप लोग तैयार अवश्य कीजिए, जो परीक्षा में आप लोग को आने की संभावना अधिक है। रसायन विज्ञान का एक, एक क्वेश्चन और अभी छूटा हुआ है, इससे भी आप लोग देख लीजिए। क्वेश्चन है, उदासीनीकरण क्या है, दो उदाहरण दीजिए। उदासीनीकरण क्या है, तो देखिए आंसर देखिए, अम्ल एवं क्षार की अभिक्रिया के परिणाम स्वरूप लवण तथा जल प्राप्त होते हैं तथा इस अभिक्रिया को उदासीनीकरण अभिक्रिया कहते हैं। यानी जब अम्ल एवं क्षार की अभिक्रिया कराई जाती है तो उसके परिणाम स्वरूप क्या होता है, लवण तथा जल प्राप्त होते हैं तथा इस अभिक्रिया को उदासीनीकरण अभिक्रिया कहा जाता है। जैसे देखिए NaOH ये क्या है, क्षार है, सोडियम हाइड्रोक्साइड है, प्लस अम्ल के साथ क्रिया कर रहा है यानी HCl अम्ल के साथ, तो यहाँ का हाइड्रोक्साइड और यहाँ का जो है कि हाइड्रोजन मिल करके क्या कर ले रहा है, तो यहाँ पर NaCl बना ले रहा है और यहाँ पर पानी बना ले रहा है, जो इसको जो है कि क्या कर दे रहा है आपका जो है कि, तो यहाँ पर समीकरण को भी संतुलित करने को कहेगा तो हम यहाँ पर दोनों जगह दो दो लगा देंगे तो ये समीकरण यहाँ पर भी टू लग जाएगा, तो जैसे दो एच है तो ये जो है कि अब आपका समीकरण संतुलित है। तो इस तरह से जो है कि उदासीनीकरण के बारे में हम पढ़ सकते हैं, देख सकते हैं। तो ये उदासीनीकरण का परिभाषा हो गया। आगे के परिभाषा एक और है, इससे भी देख लेते। अगला प्रश्न है, ऊष्माक्षेपी दहन एवं ऊष्माशोषी अभिक्रिया का क्या अर्थ है, उदाहरण दीजिए। देखिए हेडिंग बना लीजिए, आंसर लिखिए, ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया दहन। यानी जिन रासायनिक अभिक्रियाओं में, जिन रासायनिक अभिक्रियाओं में उत्पाद के निर्माण के साथ साथ ऊष्मा भी उत्पन्न होती है, ऊष्मा भी उत्पन्न होती है, उन्हें ऊष्माक्षेपी या दहन अभिक्रिया कहते हैं। यानी ये ऐसी अभिक्रिया है जिसको करने के बाद क्या होता है कि ऊष्मा निकलती है, ऊष्मा की प्राप्ति होती है। उदाहरण प्राकृतिक गैस का दहन, जैसे सी एच फोर यानी मीथेन गैस और plus two O two oxygen gas, ये मिलकर क्या बनाया, कार्बन डाइऑक्साइड प्लस पानी प्लस ऊष्मा अब जो है कि निकल रही है। तो ये जो है कि ऊष्मा क्षेपी हो गया या दहन बोल सकते हैं, दहन अभिक्रिया। तो ये जो है कि आपका ये एग्जाम्पल हो गया। दूसरा कह रहा है ऊष्मा शोषी अभिक्रिया। ऊष्मा शोषी अभिक्रिया जिन रासायनिक अभिक्रियाओं में ऊर्जा अवशोषित होती है उन्हें ऊष्मा शोषी कहते हैं। इसमें ये ऊष्मा को क्या करता है, शोषित करता है। उदाहरण के लिए N two plus O two equal to two N O और माइनस ऊष्मा, और ये यहाँ से क्या होता है, ऊष्मा जो है कि निकल जो है कि ये लेता है और ये जो है कि इसमें ऊष्मा प्लस होता है और इसमें से जो है कि माइनस होता है। तो ये जो है कि ऊष्मा क्षेपी और ऊष्मा शोषी अभिक्रिया की परिभाषा हो गई। अब अगला पार्ट बचता है बायोलॉजी का पार्ट बचता है। तो बायोलॉजी के भी कुछ क्वेश्चनों को हम लोग देख लें और उसको भी जो है कि कुछ हल कर लें और कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन को बता देते हैं, आप लोग उसे पढ़ लीजिए और तैयारी कर दीजिए। अगला प्रश्न है, कायिक प्रवर्धन किसे कहते हैं, इसकी विधियों का उदाहरण सहित वर्णन कीजिए। कायिक प्रवर्धन, तो कायिक प्रवर्धन के बारे में लिखना है। यह कायिक प्रवर्धन या कभी-कभी अलैंगिक जनन भी दे देता है या कायिक जनन भी दे देता है। तो इस प्रश्न को चाहे जिस रूप में पूछे, कायिक प्रवर्धन, अलैंगिक जनन या कायिक जनन, और इसकी विधियों का उदाहरण सहित वर्णन कीजिए। तो इस प्रश्न का उत्तर आइए देखते हैं कि उत्तर क्या है। बिना बीज वाले पौधों में, बिना यानी ऐसे पौधों के जो है कि प्रवर्धन कराना है, बिना बीज वाले पौधों में जनन क्रिया कायिक जनन द्वारा होता है। जनन क्रिया कायिक जनन द्वारा होता है। पौधों में कायिक अंग, अब ये जो है कि पौधे कैसे तैयार होते हैं, कायिक अंग क्या होंगे, जड़ तनापति। जड़ तनापति में जनन कलियों द्वारा नया पौधा निकलता है, कलियों द्वारा नया पौधा निकलता है। अब इसको देखते हैं कि क्या निकलता है, कैसे करते हैं। पहला कलम लगाना। कलम लगा करके, यानी कलम की जैसे होता है उसको नोक जो है कि बना करके उसको जो है कि छील देते हैं। तो इसमें कलम लगाना, इस विधि में कलिकाओं युक्त छोटे-छोटे टुकड़ों में काट दिया जाता है, उसे कलम कहते हैं।
इस कलम को भूमि में गाड़ दिया जाता है और ये तने तथा जड़ें फेंक देता है और इस तरह से जो है कि ये जो है कि कलम तैयार हो जाता है। जैसे आप लोग देखे होंगे गुड़हल का डाल को काट के लगा दीजिए तो वह लग जाता है। अन्नास और गुलाब, गुलाब के भी पौधे के जो है कि छोटे छोटे कलम काट करके ज़मीन में गाड़ देने से वो जो है कि पौधा तैयार हो जाता है। अगला है दाब लगाना। दाब लगाना, कुछ पौधों के तने को हम झुकाकर नम मिट्टी में पाट देते हैं। कुछ समय बाद दबी हुई कली जड़ तथा नए तने निकल आते हैं। तो ये जो है कि दूसरा दाब लगाना, यानी ऐसे पौधे जिनकी डालें शाखाएँ ज़मीन की सतह तक जो है कि आ गई हो और उसको जो है कि मिट्टी, नम मिट्टी से दबा करके और उसको क्या कर दिया, दबा दिया जाता है। कुछ समय के बाद उसमें कली और जड़ नए तने पौधे आ जाते हैं। अब अगला टॉपिक है कायिक जनन के लाभ। कायिक जनन के लाभ क्या है? जिन पौधों में बीज नहीं होता है, जिन पौधों में बीज नहीं होता है उसमें हम कायिक जनन का उपयोग करते हैं, कायिक जनन का उपयोग करते हैं। दूसरा, इसमें नए पौधे जल्दी निकल आते हैं, नए पौधे जल्दी निकल आते हैं। जैसे आप लोग देखे होंगे कि आम के पौधों को जो है कि कलम बांध दिया जाता है तो वो जो है कि छोटा ही रहता है और उसमें फल लग जाते हैं, दिखाई देते हैं। तो ये जो है कि ये कायिक जनन के लाभ है, कायिक प्रवर्धन। तो इस तरह से जो है कि इन प्रश्नों को आप लोग तैयार कर सकते हैं। तो ये जो है कि बायोलॉजी का बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न रहा। आप इसे तैयार कीजिए और इसे बार बार पढ़िए, परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही उपयोगी है। इसके कुछ मुख्य प्रश्न जो महत्वपूर्ण है आने वाले, उन प्रश्नों को आप लोग अलग से तैयार कर लीजिए, जिससे कि आप लोग को अधिक से अधिक लाभ मिले। बायोलॉजी में कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न है जो आप लोग को अलग से किताब से तैयार करना है और इसके चित्र को भी बनाने सीखना होगा और चित्र को नामांकन नाम सहित जो है कि उसमें अंकन करना है। तो इसमें पहला प्रश्न है वृक्काणु, ये कोष्ठ में नेफ्रॉन पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए और इसका जो है कि वृक्काणु का जो है कि बारे में इसके लिखना है टिप्पणी और इसका चित्र बनाना है। तो ये किताब से आप लोग करिए स्टूडेंट, इस प्रश्न को तैयार कीजिए, ये प्रश्न इम्पॉर्टेंट है। अगला प्रश्न है कि मानव हृदय हृदय का सचित्र वर्णन एवं क्रियाविधि समझाइए। मानव हृदय का यानी हार्ट का ये जो है कि क्या करना है, सचित्र वर्णन करना है और उसके कार्यविधि को समझाना है कि हृदय हमारा काम क्या करता है। तो हृदय सब लोग जानते हैं कि जो है कि हमारे रक्त को शुद्धिकरण करता है और रक्त को धमनी और शिराओं के माध्यम से जो है कि हमारे पूरे शरीर में ये जो है कि वहन होता है। तो इसके बारे में जो है कि आप लोग को चित्र भी बनाना है और इसके कार्यविधि को लिखना है। अगला प्रश्न है, एक प्रश्न और है, इसका जो है कि संक्षिप्त उत्तर देख लीजिए। हमारे पाचन में अम्ल की भूमिका क्या है, वर्णन कीजिए। अम्ल की भूमिका हमारे पाचन में, तो हमारे आमाशय में उपस्थित हाइड्रोक्लोरिक अम्ल एक अम्लीय माध्यम तैयार करता है जो पेप्सिन एंजाइम की क्रिया में सहायक होता है सहायक होता है। यह भोजन में उपस्थित कीटाणुओं को नष्ट कर देता है। क्या है? हमारे आमाशय में उपस्थित हाइड्रोक्लोरिक अम्ल एक एक अम्लीय माध्यम माध्यम तैयार करता है जो पेप्सिन एंजाइम की क्रिया में सहायक होता है। यह भोजन में उपस्थित कीटाणुओं को भी नष्ट करता है। तो ये लिख देंगे। अगला, अब इसमें और इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है जो आप लोग के परीक्षा की दृष्टि से उपयोगी है, महत्वपूर्ण है कि मानव में मादा जनन तंत्र का एक नामांकित चित्र बनाइए। तो मादा जनन तंत्र का जो है कि नामांकित चित्र बनाना है और उसके बारे में लिखना है। ये भी प्रश्न काफ़ी परीक्षा की दृष्टि से उपयोगी है, महत्वपूर्ण है, इसे तैयार कीजिए। अगला प्रश्न है, मनुष्य के उत्सर्जन तंत्र का नामांकित चित्र बनाइए। मनुष्य के उत्सर्जन तंत्र का नामांकित चित्र, ये भी प्रश्न इंपॉर्टेंट है। अगला है, मेंडल के नियमों की एक एक उदाहरण सहित व्याख्या कीजिए। यानी मेंडल द्वारा दिए गए तीन नियम है, तीनों नियमों के उदाहरण सहित आपको व्याख्या करना है। तो ये प्रश्न आप लोग के बायोलॉजी के लिए काफ़ी उपयोगी है। अब रहे कुछ न्यूमेरिकल सवाल, तो न्यूमेरिकल सवाल आप लोग को इसके पहले के वीडियो में कराए गए हैं, आप लोग वो वहाँ से न्यूमेरिकल देख लीजिए, तो न्यूमेरिकल पार्ट भी आप लोग का कंप्लीट हो जाएगा। तो इस तरह से विज्ञान के लगभग सभी पार्ट को आप लोग को बता दिया गया है, पढ़ा बताया गया है कि कौन-कौन से क्वेश्चन आने वाले हैं, कौन महत्वपूर्ण है। तो इन इस वीडियो को पूरा देख करके आप लोग इससे जो है कि अपने जो है कि पेपर को तैयारी कीजिए, जो आगामी 27 फरवरी को आप लोग के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण साबित होगा। और इसे जो है कि अधिक से अधिक संख्या में शेयर कीजिए। अगर यदि इस प्रश्न पत्र के उत्तर से आप सहमत हैं, संतुष्ट हैं, तो इसे सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और शेयर कीजिए। धन्यवाद स्टूडेंट।